नमस्कार, आपका स्वागत है। भविष्य पुराण 18 प्रमुख पुराणों में से एक है। इसमें धर्म, सदाचार, नीति, उपदेश, अनेकों व्याख्यान, व्रत, तीर्थ, दान, ज्योतिष एवं आयुर्वेद के विषयों का संग्रह है। इसके अतिरिक्त इसमें नित्य कर्म, संस्कार, सामुद्रिक लक्षण, शांति तथा पौष्टिक कर्म, आराधना और अनेक व्रतों का भी विस्तृत वर्णन है। भविष्य पुराण में भविष्य में होने वाली घटनाओं का वर्णन मिलता है। इसमें कई राजा महाराजाओं और सम्राटों के जन्म होने से पूर्व ही उनके विषय में लिखा हुआ था। साथ ही इसमें इस्लाम और क्रिश्चियन धर्म के उदय से हजारों वर्ष पहले ही इनकी भविष्यवाणी की गई थी। भविष्य पुराण के अनुसार इसके श्लोकों की संख्या पचास हजार के लगभग होनी चाहिए, परंतु वर्तमान में कुल चौदह हजार श्लोक ही उपलब्ध है। बाकी छत्तीस हजार श्लोक गायब है या किसी के द्वारा नष्ट किए गए हैं। इन श्लोकों में भविष्य में होने वाली कई घटनाओं के रहस्य छिपे हुए थे। आज की इस वीडियो में हम आपको भविष्य पुराण में बताए गए पुरुषों के शरीर के लक्षणों के आधार पर बताएंगे कि व्यक्ति भाग्यशाली होगा या दुर्भाग्यशाली। भविष्य पुराण में ब्रह्मदेव ने बताया है कि किसी भी पुरुष के स्वभाव को जानने के लिए सभी अंगों को, दांतों को, बालों को, नाखूनों को, दाढ़ी मूछ को ध्यान से देखना चाहिए। इन सभी को देखकर पुरुष के स्वभाव से जुड़ी खास बातें मालूम पड़ सकती है। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहली बात, यदि किसी पुरुष के पैर में तर्जनी उंगली अंगूठे से बड़ी दिखाई देती है तो ऐसे व्यक्ति स्त्री सुख प्राप्त करने वाले होते हैं। दूसरी बात, यदि किसी पुरुष के पैर कोमल, मांसल यानी भरे हुए, रक्तवर्ण यानी लाल रंग के होते हैं और जिनके पैर पसीने से रहित होते हैं, वे सभी सुख सुविधाएं प्राप्त करने वाले होते हैं। ऐसे लोग बहुत ही आराम का जीवन व्यतीत करते हैं। तीसरी बात, यदि किसी पुरुष के पैरों के अंगूठे बहुत ज्यादा मोटे दिखाई देते हैं तो उन्हें भाग्य का साथ नहीं मिलता है। चौथी बात, यदि किसी पुरुष के पैर सफेद, रूखे, टेढ़े नाखून वाले हो और उंगलियों की बनावट भी असमान हो तो ऐसे लोग परेशानियों का सामना करते हैं। इनके जीवन में धन की कमी बनी रहती है। पांचवी बात, यदि किसी पुरुष के पैरों में सबसे छोटी उंगली अंगूठे से बड़ी है तो ऐसे लोग बहुत धनी होते हैं। छठी बात, यदि किसी पुरुष की जांघ पर रोम नहीं होते हैं तो वे भाग्य का साथ प्राप्त नहीं कर पाते। सातवीं बात, पुरुषों की जांघ लंबी, मोटी और मांसल यानी भरी हुई होती है तो वे भाग्य का साथ प्राप्त करते हैं। मजबूत जांघ वाले पुरुष धन और सभी सुख प्राप्त करने वाले होते हैं। आठवीं बात, यदि किसी पुरुष के घुटने मांस रहित होते हैं तो उसे छोटी छोटी सफलताओं के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। नवी बात, यदि किसी पुरुष का पेट मांसल यानी मांस से भरा हुआ है, सीधा और गोल है तो वे लोग धनवान होते हैं। ऐसे लोग सभी सुख प्राप्त करने वाले होते हैं। दसवीं बात, जिन लोगों का पेट लंबा और पतला दिखाई देता है वे गरीबी का सामना करने वाले और अधिक भोजन करने वाले होते हैं। ग्यारहवीं बात, किसी पुरुष की पीठ लंबी होती है तो वह बंधनों में फंसा रहता है। बारहवीं बात, जिस पुरुष की पीठ कछुए की पीठ के आकार की तरह दिखती है, वह धनवान और भाग्यशाली होता है। तेरहवीं बात, पुरुषों के लिए चौड़े और मज़बूत कंधे शुभ माने गए हैं। चौदह, यदि किसी पुरुष की नाभि गहरी और गोल हो तो वह सभी सुख प्राप्त करता है। छोटी नाभि वाले पुरुष जीवन में परेशानियों का सामना करते हैं। छोटी और चपटी ठुड्डी वाले लोग धन का सुख प्राप्त नहीं कर पाते। उभरी हुई ठुड्डी शुभ मानी गई है। यदि किसी पुरुष की गर्दन कुछ ज़्यादा लंबी है तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में समस्याएँ अधिक होती है। छोटी गर्दन और सामान्य गर्दन शुभ होती है। ऐसी गर्दन वाले लोग धनवान होते हैं और जीवन में कई उपलब्धियाँ हासिल करते हैं। यदि किसी व्यक्ति की हथेली का तल घेरा है तो उसे पिता की ओर से धन का सुख नहीं मिल पाता। हथेली का तल यानी बीच का हिस्सा उभरा हुआ दिखाई देता है तो ऐसे लोग दानी होते हैं और सुखी रहते हैं। जिन पुरुषों के पैर रूखे, नाखून सफ़ेद, उंगलियाँ अव्यवस्थित होती है, वे गरीबी का सामना करते हैं। जिस पुरुष के पैर का तलवा एकदम काला, जली हुई मिट्टी की तरह होता है, वह जीवन में सबसे अधिक दुखी रहता है। जिस व्यक्ति के पैर का तलवा पीला दिखाई देता है, वह बुरे काम करने वाला होता है और बीमारियों से परेशान रहता है। जिस पुरुष के पैरों में अंगूठे बहुत ज़्यादा मोटे होते हैं, वे गरीब ही रहते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार से भविष्य पुराण में पुरुषों के पैर के आधार पर उनके भविष्य की जानकारी दी है। क्या आपके भी अंदर ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं? तो कमेंट में अवश्य बताएँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। कमेंट में जय ब्रह्मदेव अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।